नमस्कार आप देख रहे हैं टास्क नियूज नरायणपुरजिले के एतिहासिक मावली मेले में इन दिनों बड़ी धूम है पाँच दिवसी मावली मेले में शामिल होने अबूज माड इलाके से भी ग्रामिल पहुच रहे हैं जहां वो अपने आवशकताओं के वस्तुएं खरीद रहे हैं नरायणपुरजिले के अंदरुनी इलाकों में रहने वाले इन ग्रामिलों के लिए साल भर में यही एक वो आवसर होता है जहां वो अपनी दिंचरिया से जुड़ी हुई वस्तुओं के साथ ही अपनी अन्य आवशक वस्तुओं की खरीदारी करने यहां आते हैं मावली मेले के अंदरगत इन दिनों पाँच दिव से सांस्कृतिक कारेक्रमों का आयोजन भी यहां किया जा रहा है जिसमें तेविस फरवरी को बस्तर अंचल की जानी मानी सांस्कृतिक और सामाजिक संस्था राजपरप के प्रसुति देखने को मिली इस कारेक्रम में राजपरप के गलाकारों ने हलबी, छत्तिसगडी, ओडिया, गोंडी, भत्री, आदेगीतों पर अपनी प्रसुतियां दी उखने डिमन, तुमक्रे राधि डि राधि जबन एगमनिया काकडा, दोई मनिया डारा, तरंगे तरंगे जारे काकडा ओटफारा बाइले भीते सोए, मनुँप बिता जागे किस पहला कारग को शुद्धिख लागे किसे डाकरा को शुद्धिख लागे युद्धि युद्धिली आदड़ भानें पंचवती माओ दाई सोने के मिलगा आगे अर हर अर चारा चरै नहीं वो उदक उदक के भागे तैमिर गाते चाला दाई का कर देना तैमिर गाते चाला दाई का कर देना मानी पीए चंदा तो चंदे में मूलू पाए बुरी सुरू जी के छापी जल जाए अर गर मंगा तैमिर गर मंगा अले हमर डूगा तो ही लंगा अले हमर डूगा तो ही लंगा राजप्रब गरूप पिछले दस वर्षों से लगातार बस्तर के साथ साथ ओडिसा और छतीजगड की भाषा बोलियों पर अपने प्रसुतियां देता आया है राकेश यादव आशुतोष प्रसाथ और उनके साथियों द्वारा यह सनस्था मंच पर अपने प्रसुति देने के साथ ही अंदरुनी इलाखों में स्वास जागरुकता का कारे भी कर दिया रही है अंदरुनी इलाखों में स्वास जागरुकता कारे भी कर दिया रही है